Welcome student, welcome to our YouTube channel. तो चलिए आज हम देखते हैं practice set number 1.2 का first question. Complete the following table to draw graph of the equation. और ये एक एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है जो कि question number 2 में और question number 3 में एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। तो सब में यहाँ, सब में पहले हम यहाँ पर टेबल कंप्लीट करेंगे। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं इस टेबल के अंदर x कोऑर्डिनेट 3 है, y कोऑर्डिनेट दिया गया नहीं है, हमें y कोऑर्डिनेट लिखना है। लेकिन यहाँ पर नीचे देखिए आप x कोऑर्डिनेट 3 है और y कोऑर्डिनेट 0 है, तो आप यहाँ पर डायरेक्ट 0 लिख सकते हैं। ओके स्टूडेंट, अब देखिए दूसरा वाला जो, दूसरा वाला जो बॉक्स है उस बॉक्स के अंदर जो है आपको जो वैल्यू लिखना है तो आपको थोड़ा सा इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो हम equation लिखते हैं x plus y is equal to three. Okay student, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, y का वैल्यू दिया गया है यानी कि 5 रखना है, तो x plus five is equal to three, then x is equal to what, three minus five, then x is equal to three minus five अगर हम करते हैं तो अपने को आंसर मिलता है माइनस टू। तो यहाँ पर जो है x का वैल्यू मिल गया है माइनस टू और यहाँ पर आ जाएगा minus two comma five. Okay student, अब चलिए यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर देखिए x कोऑर्डिनेट दिया नहीं गया है, y कोऑर्डिनेट दिया गया है, लेकिन यहाँ पर जब नीचे देख रहे हैं x कॉमा y के अंदर तो आपको यहाँ पर x कोऑर्डिनेट 0 नजर आ रहा है, तो आप यहाँ पर डायरेक्ट 0 लिख लेंगे, तो ये हो गया 0 कॉमा थ्री। अब दूसरे वाले टेबल पर आ जाइए, टेबल नंबर 2 जो कि equation x minus y is equal to four, इसका यूज करके हमें ये टेबल बनाना है। तो अब इसमें आप देखेंगे कि y का जो कोऑर्डिनेट है 0 है, x का कोऑर्डिनेट मालूम करना है तो हम इस equation को लिखेंगे x minus y is equal to four. अब हमें y का वैल्यू 0 रखना है, then x minus zero is equal to four, then x is equal to four. Okay, तो यहाँ पर x का कोऑर्डिनेट 4 मिल गया। अंडरस्टूड स्टूडेंट, तो ये हो गया 4 कॉमा 0। ओके, क्लियर है। अब यहाँ पर x का कोऑर्डिनेट दिया गया है और y का कोऑर्डिनेट मालूम करना है, तो इसके लिए हम equation लिखेंगे x minus y is equal to four. अब x कोऑर्डिनेट क्या है, x का वैल्यू है minus one, minus one minus y is equal to four. इसको आप फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा minus y is equal to four और ये माइनस वन जब इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा plus one, then minus y is equal to four plus one five, then y is equal to minus five. तो यहाँ पर y का वैल्यू मिल गया है माइनस फाइव तो ये हो जाएगा minus one comma minus five, minus one comma minus five. इस तरीके से हमने ये एक्टिविटी कंप्लीट कर ली है। चलिए अब हम graphical method से क्वेश्चन देखेंगे simultaneous equation को सॉल्व करने के लिए। तो simultaneous equation को graphical method से किस तरह से सॉल्व किया जाता है क्वेश्चन हम पहले ही हमारे पिछले वीडियो में बता चुके हैं, फिर भी एक और क्वेश्चन हम आपको बताते हैं। चलिए question number 2 के ऊपर आ जाते हैं। Question number 2 है solve the following simultaneous equation graphically. इसमें हम question number 5 ले रहे हैं। तो question number 5 के अंदर आपको ये simultaneous equation दी गई three x minus four y is equal to minus seven, five x minus two y is equal to zero. इसको आपको graphical method से सॉल्व करना है। तो सब में पहले हम एक टेबल बना लेते हैं जिसमें 4 कॉलम्स होते हैं और 3 रोज होते हैं। इस तरह हमने दो टेबल प्रिपेयर किए हैं और इसमें आपको यहाँ पर लिखना है x, y और यहाँ पर लिखना है x कॉमा y। तो सब में पहले ये वाली equation को हम इसके कोऑर्डिनेट्स मालूम करेंगे। तो इस तरह हमने equation लिख ली three x minus four y is equal to minus seven. इसको थोड़ा सा मैं सिंपल करता हूँ, three x is equal to minus seven plus four y, ठीक है। ये फोर वाई जो माइनस का इधर आकर प्लस का हो गया। अब हम जो है इसको और थोड़ा सा सिंपल करेंगे, x is equal to minus seven plus four y upon three. Okay students, यहाँ तक क्लियर है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, y का वैल्यू रखना है और x का वैल्यू आपको मालूम हो जाएगा। तो y का वैल्यू रखते वक्त ये ख्याल रखना है आपको कि जो भी आंसर आएगा वो फ्रैक्शन में नहीं आना चाहिए। अगर फ्रैक्शन में आएगा तो आपको ग्राफ के ऊपर प्लॉट करना आसान नहीं होगा। तो हम यहाँ पर y के ऐसे वैल्यूज़ लेंगे जो बाद में आगे जाकर 3 से डिवाइड हो जाएंगे पूरा सॉल्व होने के बाद। जैसे कि y का वैल्यू मैं लेता हूँ 1, ठीक है student, then x is equal to minus seven plus four into one upon three हो जाएगा ये। Then x is equal to minus seven plus four upon three, okay. Then x is equal to minus seven plus four ये हो जाएगा minus three upon three. Then x is equal to minus one, ठीक है। जब y का वैल्यू 1 लिया गया तो x का वैल्यू आपको मिल गया माइनस वन। तो y का वैल्यू जब 1 लिया गया तो x का वैल्यू मिल गया माइनस वन। तो ये कोऑर्डिनेट हो गए minus one comma one. Okay student, अब इस equation को मैं फिर से यहाँ पर लिखता हूँ, x is equal to minus seven plus four y upon three, x is equal to minus seven plus four y upon, okay. अब x जब अब y का वैल्यू हम क्या लेंगे, अब देखिए स्टूडेंट y का वैल्यू हम लेंगे minus two, then y is equal to minus two लेने का है। देखेंगे y is equal to minus two लेंगे तो जब इसको सॉल्व करेंगे then x is equal to minus seven plus four into minus two upon three हो जाएगा ये। Then x is equal to minus seven minus eight, four to ज़ा एट, upon three, then x is equal to minus fifteen upon three, then x is equal to three one ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, देन एक्स का वैल्यू आपको मिल गया माइनस फाइव। जब y का वैल्यू माइनस टू रखे तो x का वैल्यू मिल गया माइनस फाइव। जब y का वैल्यू हमने माइनस टू रखा तो x का वैल्यू मिल गया माइनस फाइव। तो ये कोऑर्डिनेट हो गए minus five comma minus two. ठीक है, चलिए स्टूडेंट इस equation को हम फिर से एक मरतबा लिखते हैं, x is equal to minus seven plus four y upon three. अब हम क्या करेंगे, y का वैल्यू फोर लेंगे, then y is equal to अगर हम फोर लेते हैं तो क्या होता है देखिए, x is equal to minus seven plus four into four upon three, then x is equal to minus seven plus sixteen upon three, then x is equal to sixteen minus seven अगर हम करते हैं तो आपको आपको मिलेगा nine upon three, then x is equal to three. ठीक है, इस तरीके से जो है आपका आंसर आ गया है। जब y का वैल्यू फोर रखते हैं तो x का वैल्यू आपको थ्री मिल गया है। जब y का वैल्यू हम फोर रखेंगे तो x का वैल्यू मिल गया थ्री, तो ये हो गया थ्री कॉमा फोर। इस तरीके से इस equation के हमने तीन कोऑर्डिनेट्स मालूम कर लिए हैं। अब हम जो दूसरी वाली जो हमारी equation है five x minus two y, इसके कोऑर्डिनेट्स मालूम करते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे x y x comma y. Okay student, तो यहाँ पर हम लिखेंगे five x minus two y is equal to zero. तो मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सिंपल करता हूँ, five x is equal to minus two y जब इधर आ जाएगा तो plus two y, then five x is equal to ये टू जब हम इक्वल टू साइन के इधर लाएंगे तो इसके अपॉन में आ जाएगा, टू हो जाएगा, five x upon two, then आपको मिल जाएगा y is equal to five x upon two. अब आपको क्या करना है, x का वैल्यू आपको लेना है। X का वैल्यू आप जो है रखेंगे two, x is equal to two रखेंगे, then y is equal to what, five into two upon two, then y is equal to five two ज़ा ten upon two, then y is equal to two one ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन। जब x का वैल्यू हम टू ले रहे हैं तो y का वैल्यू हमें फाइव मिल रहा है, तो ये कोऑर्डिनेट हो गए two comma five. Okay students, चलिए इस equation को फिर से एक मरतबा मैं लिखता हूँ, y is equal to five x upon two. अब हम क्या करेंगे, x का वैल्यू लेंगे minus two. Okay student, then y is equal to five into minus two upon two, then y is equal to minus ten upon two, then y is equal to minus five. Two one ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन। जब x का वैल्यू माइनस टू लिया गया तो y का वैल्यू मिल गया माइनस फाइव, तो ये हो जाएगा minus two comma minus five. चलिए इस equation को हम डबल से लिखेंगे, y is equal to five x upon two, अब मैं क्या करता हूँ, x का वैल्यू ज़ीरो लेता हूँ, then y is equal to five into zero upon two, then y is equal to five into zero मतलब zero upon two, then y is equal to zero. इसका मतलब जब x का वैल्यू ज़ीरो लिया गया तो y का वैल्यू मिल गया ज़ीरो, तो ये कोऑर्डिनेट हो गए ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। इस तरीके से आपने दूसरे वाले equation के भी कोऑर्डिनेट्स मालूम कर लिए पॉइंट्स। अब इन पॉइंट्स को आप किस तरीके से प्लॉट करेंगे ग्राफ पेपर की मदद से हम देखते हैं। चलिए स्टूडेंट, सब में पहले हम क्या करेंगे, इस टेबल का टेबल के जो पॉइंट्स है माइनस वन कॉमा वन, ये कोऑर्डिनेट को हम यहाँ पर प्लॉट करने वाले हैं। तो हमने एक्स एक्सिस बना लिया है, वाई एक्सिस बना लिया है, स्केल लिख लिया है और एक्स एक्सिस पर जो नंबर्स हैं वो लिख लिया है और वाई एक्सिस पे नंबर्स लिख लिए हैं। तो सब में पहले हम प्लॉट करेंगे माइनस वन कॉमा वन को। अब देखिए student, minus one comma one कहाँ पर आएगा, तो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये माइनस वन है और ये वन है, तो माइनस वन कॉमा वन यहाँ पर आने वाला है। तो हम इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट लिख लेंगे minus one comma one. Okay, अब उसके बाद जो है आपको minus five comma two plot करना है, तो माइनस फाइव कॉमा टू यहाँ पर आएगा, माइनस फाइव और ये वाई एक्सिस पे माइनस टू, तो ये वाला पॉइंट है, तो minus five comma minus two लिख लेंगे। चलिए अगला पॉइंट जो हमें प्लॉट करना है three comma four. Three comma four आप देखेंगे यहाँ पर थ्री है एक्स एक्सिस पर, वाई एक्सिस पे फोर है, तो वो ये पॉइंट यहाँ पर आएगा, तो मैं लिख लेता हूँ इसको three comma four. Okay student, अब ये तीनों पॉइंट्स को हमें क्या करना है, स्केल की मदद से ज्वाइन कर लेना है। तो चलिए हम ज्वाइन कर लेते हैं। इस तरह हमने ये तीनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लिया है। अब हम जो अगला हमारा टेबल है उस टेबल के पॉइंट्स को हम प्लॉट करने जा रहे हैं। चलिए स्टूडेंट, हम अब इस टेबल के पॉइंट्स को प्लॉट करने जा रहे हैं जो कि equation five x minus two y equal to zero से हमने बनाया था। तो सब में पहले पॉइंट्स है टू कॉमा फाइव, तो हम देखते हैं टू कॉमा फाइव कहाँ पर आएगा। Two comma five, x axis पर टू और वाई एक्सिस पर फाइव, मतलब वो पॉइंट यहाँ पर आने वाला है टू कॉमा फाइव। तो यहाँ पर इस पॉइंट के हम कोऑर्डिनेट्स लिखते हैं two comma five. Okay student, अब अगला पॉइंट हमें प्लॉट करना है जो कि minus two comma minus five है, तो वो माइनस टू और यहाँ पर माइनस फाइव, वो पॉइंट यहाँ पर आने वाला है। तो ये पॉइंट जो है minus two comma minus five है। ओके स्टूडेंट, अब तीसरा पॉइंट हम प्लॉट करेंगे जो कि ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है, वो बिल्कुल ओरिजिन पर आने वाला है ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। ओके स्टूडेंट, अब ये तीनों पॉइंट्स को minus two comma five, zero comma five, zero comma zero और minus two sorry two comma five को हम स्केल के ज़रिए ज्वाइन कर लेते हैं। इस तरह से हमने जो है ये तीनों पॉइंट्स को स्केल के ज़रिए ज्वाइन कर लिया minus two comma minus five, zero comma zero और टू कॉमा फाइव। अब ये दोनों लाइन जहाँ पर मिल रहा है स्टूडेंट वहाँ पर हम गौर करेंगे तो ये दोनों लाइन इस पॉइंट के ऊपर मिल रहे हैं, इस पॉइंट के ऊपर मिल रहे हैं। और आप देखते हैं कि ये पॉइंट जो है एक्स एक्सिस पर जो है वन को आकर जो है मिल रहा है और ये वाई एक्सिस के ऊपर अगर हम देखेंगे तो 2.5 पर आकर मिल रहा है। इस वजह से इस simultaneous equation का सोल्यूशन हो जाएगा वन कॉमा टू पॉइंट फाइव। इस तरह से हमने दोनों भी टेबल्स के पॉइंट्स को प्लॉट कर दिया है और ये दोनों लाइन जहां पर मिल रहे हैं वहां पर वन कॉमा टू पॉइंट फाइव पर दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रहे हैं। इस वजह से आप यहाँ पर इसका सोल्यूशन लिखेंगे। आप इस तरीके से लिखेंगे, the solution of given simultaneous equation is one comma two point five. इस तरह से जो है इसको हमने graphical method से सॉल्व कर लिया है। We hope that you have understood the solution properly. Okay, अगर आपके कोई क्वेरीज हैं तो आप हमें कमेंट कर कर हमसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Thank you for watching our video.